Hello everyone, welcome to our channel Everyday Life. आज की हमारी रोचक जानकारी है difference between jalebi and Imarti. तो चलिए शुरू करते हैं। आज सबसे पहले जलेबी। जलेबी भारत में नहीं अपितु पूरे भारतीय उपमहाद्वीप में प्रचलित है। जलेबी से मिलते जुलते पकवान मध्य पूर्वी एशिया तथा खाड़ी देशों में भी होते हैं, जिन्हें वहाँ भिन्न भिन्न नाम दिए गए हैं। इसलिए बहुत सी पुस्तकों में आप पाएंगे कि जलेबी के जन्मस्थली पर्शिया या अरब को कहा गया है, परंतु हमें ये जलेबी मूल रूप से भारतीय ही लगती है, क्योंकि शक्कर सबसे पहले भारत में ही बनी और जिसका उपयोग मीठे पकवान बनाने के लिए एक आवश्यकता है। और यहाँ पर ही अनेक पकवान, अनेक मिठाइयाँ जलेबी की तरह चाशनी में सनी या डूबी होती हैं। भारत से पश्चिमी दिशा वाली प्राचीन सभ्यताओं में मीठे का स्वाद देने के नाम पर शहद ही था, जिसको उस समय पाना कौन सा आसान रहा होगा। जलेबी मैदे से बने छल्ले होते हैं, जिसे हलवाई विशेष तरीके से बनाता है और इन छल्लों को तलने के बाद चीनी की चाशनी से मीठा किया जाता है। जलेबी को मैदे के अतिरिक्त पनीर से भी बनाया जाता है। ये पनीर जलेबी मैदे वाली जलेबी की तुलना में कम मीठी होती है। ये मैदे वाली जलेबी थोड़ी कुरकुरी होती है, जबकि ये पनीर जलेबी थोड़ी नरम। आज दूसरी है ये इमरती, जो दिखने में जलेबी जैसी है। इसे उड़द की दाल को भिगोकर पीसकर बनाया जाता है। इसे भी मीठे के लिए चाशनी में ही डाला जाता है। इस जलेबी और इमरती की मुख्य भिन्नता इनका बनाने वाला सामान है। जलेबी की तुलना में इमरती थोड़ी कम मीठी लगती है। ऊपरी तौर पर जलेबी और इमरती का बनाने का तरीका लगभग एक समान है, परंतु इमरती के ये डिजाइन इसकी पहचान होते हैं। ये दोनों ही मिठाई की दुकानों में पूरे साल भर उपलब्ध रहती हैं। जलेबी को अक्सर कुछ पर्वों जैसे दशहरे में दूध के साथ भी खाया जाता है। जलेबी को अक्सर गरम-गरम ही खाया जाता है, जबकि इमरती को ऐसे सामान्य तापमान में भी खाया जाता है। और इन दोनों का मूल्य स्थानीय बाजारों पर और स्थानीय मिठाई की दुकानों पर निर्भर करता है। और हम आशा करते हैं आज की हमारी जलेबी और इमरती की ये झलक आपकी Everyday Life में ज़रूर उपयोगी रहेगी। Thanks for watching and keep enjoying our everyday life.